सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 26 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या है कि अगस्त 2022 में किसे 2022 के लिबर्टी मेडल से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को। तो 2022 का ये लिबर्टी मेडल ये यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की उनको दिया जाएगा। ज़ेलेंस्की को रूसी आक्रमण के प्रति उत्तर उनके नेतृत्व के लिए ये सम्मान मिलेगा। लिबर्टी मेडल की बात करें तो 1988 में स्थापित हुआ था ये। स्वतंत्रता की खोज में नेतृत्व को मान्यता देने के लिए अमेरिका के राष्ट्रीय संविधान केंद्र के द्वारा प्रशासित एक वार्षिक पुरस्कार है ये। तो आपको क्या याद रखना है, 2022 का ये जो लिबर्टी अवार्ड है किसे मिला? यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को। अच्छा, यूक्रेन को हम मैप में जरूर देखेंगे, लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दूं, अभी कुछ समय पहले इनको दो अवार्ड और मिले थे। एक तो इनको मिला था विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड और, और उससे पहले जॉन एफ केनेडी पुरस्कार मिला था। अच्छा, यूक्रेन की दो महिलाएं चर्चा में भी थी अभी। एक है यूक्रेन की गणितज्ञ जिनका नाम है मेरीना वियाजोवस्का, उन्होंने प्रतिष्ठित फील्ड मेडल पुरस्कार जीता 2022 का। ये जो फील्ड मेडल है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इसे गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और दूसरी महिला कौन है? यूक्रेन की फर्स्ट लेडी ओलेना ज़ेलेंस्की। उन्होंने यूक्रेन के लोगों की ओर से डिसीडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड प्राप्त किया था। बाकी आप फ्रैंक विल्जैक के बारे में जरूर जानते होंगे, भौतिकी विज्ञानी है फ्रैंक विल्जैक, जिन्होंने जीता था 2022 का टेम्पल्टन पुरस्कार। और ये नाम तो आपने जरूर सुना होगा, सिंथिया रोसेन्सबैग, ये नासा के अनुसंधान वैज्ञानिक हैं। वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 जीता था इन्होंने, ये बड़ा इंपॉर्टेंट अवार्ड है। और सर डेविड एटनबरो की बात करें तो champions of the earth award मिला था, किसने दिया था? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने दिया था। अब यूक्रेन की बात है तो ये रहा मैप पे यूक्रेन। ये रशिया के बाद याद रखना दूसरा सबसे बड़ा एरिया वाइज सबसे बड़ा यूरोपीय देश है। कैपिटल कीव है, करेंसी है यूक्रेनियन रेवेन्या, प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है। और यहाँ के प्रधानमंत्री भी याद रखो, पूछ सकते हैं भाई, एग्जामिनर ये चेक करना चाह रहा हूँ कि भाई यूक्रेन बड़ा चर्चा में है, प्रेसिडेंट तो सबको याद है, चलो प्रधानमंत्री पूछ लेते हैं। तो उनका नाम है डेनिस शमहल। और यूक्रेन में फंसे हुए भारतीयों को वापस लाने के लिए हमने कौन सा ऑपरेशन चलाया था? दो ऑप्शन दे रहा हूं आपको, ऑपरेशन देवी शक्ति या ऑपरेशन गंगा, ये आप लोग बताएंगे उत्तर इसका, हम बढ़ेंगे आगे। अच्छा, फिर बताइए अगस्त 2022 में किसने a new India selected writings 2014 to 19 नाम की बुक को अभी रिलीज किया? तो आंसर होगा हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। पूर्वी हो गए ये हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji.
क्योंकि अभी नए कौन बन गए हैं? जगदीप धनखड़ बन गए हैं। फटाफट से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कौन से नंबर के बने हैं। और जो अभी हमारी पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू जी, वो कौन से नंबर की बनी है ये भी बताओ। और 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 ये भी बताओ कि अभी हमारे नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो बने हैं यो यो हनी सिंह, यो यो ललित, यू यू ललित, यू यू ललित, ये कौन से नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं। और यहाँ पे देखो यू यू ललित का फुल फॉर्म भी याद रख लो आप, क्या पता एग्जाम में पूछ ले। उदय उमेश ललित, ये कौन से नंबर के बने? ये तीन प्रश्न मैंने आपसे पूछे हैं, नंबर पे बेस्ड। बताओ, प्रश्न की थोड़ी सी व्याख्या देखते हैं हम। हाँ, हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने इस बुक को रिलीज किया। बुक का नाम है a new India selected writings 2014 to 19। और ये जो बुक है ये पूर्व जो हमारे केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे अरुण जेटली जी, उनके चुनिंदा लेखों का कलेक्शन है। आप जानते हो अरुण जेटली जी 2014 से लेकर 2019 तक भारत सरकार के ये फाइनेंस और कोऑपरेटिव मामलों के मंत्री रहे थे। अच्छा, इनसे संबंधित एक प्रश्न आपको बताना पड़ेगा कि इनके नाम पे एक स्टेडियम का नाम बदला गया था, कौन सा स्टेडियम था और कहाँ पे था। बाकी आपको याद है लॉकडाउन लिरिक्स नाम की बुक को अभी हमारे जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री है ना नवीन पटनायक जी, उन्होंने लॉन्च किया था। उस बुक को लिखा किसने था? संजुक्ता दास ने। एक बुक आई थी बियॉन्ड द मिस्टी वेल, उसको उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने लॉन्च किया था। लिखा किसने था? आराधना जौहरी ने। और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर भी पीछे नहीं है इस मामले में, उनका नाम है Rajendra Vishwanath Arlekar. The McMahon line नाम से जो बुक आई थी उसको लॉन्च किया था, जिसको लिखा था जे जे सिंह ने। अब एच से हिमाचल प्रदेश के गवर्नर पीछे नहीं है तो एच से हरियाणा के मुख्यमंत्री पीछे होंगे। कौन है वो? मनोहर लाल खट्टर। उन्होंने भी बुक को लॉन्च कर दिया। एक बुक का नाम है अष्टांग योग और उस बुक को लिखा किसने है? सोनू फोगाट ने। तो ये सब अभी चर्चा में रही थी, इनको याद रखना। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज देखो, मैंने आप लोगों को बोला था कि हम लोग एक स्टैटिक जीके पे टॉपिक वाइज क्विज स्टार्ट कर रहे हैं। दो तीन दिन, दो तीन दिन में एक नया नया टॉपिक पे मैं आपको क्विज बना बना करके दूंगा, आप अच्छे से प्रैक्टिस करना। ये मैंने आपको बोला था, मुझे पता है, लेकिन अभी मेरी थोड़ी सी घर की स्थिति सही नहीं चल रही है, या यूं कहूँ दूसरे शब्दों में कि मेरा समय अभी थोड़ा सा खराब चल रहा है, इसलिए जो वीकली वाले वीडियोस वगैरह हैं ये भी थोड़े से पेंडिंग चल रहे हैं। मैं ये बना पा रहा हूँ, ये भी मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, इसलिए मैं इनको भी टाइम पे नहीं दे पा रहा हूँ। सुबह मॉर्निंग में छः हो जाती है, सात हो जाती है। वैसे तो अभी तक मैंने आपको ये बात बताई भी नहीं है और मैं बताना भी नहीं चाह रहा था, क्योंकि ये पढ़ाई से हट करके बात है और आप जानते हो आज तक मैंने पढ़ाई से हट करके कोई बात आपसे ज़्यादा नहीं करी है। अगर आप पुराने टाइम से जुड़े हो तो ना तो मैंने आपको कभी अपना नाम बताया, ना एड्रेस, ना मैं ये करता हूँ ना वो करता हूँ, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि मैं आप लोगों से पढ़ाई के माध्यम से ही जुड़ा हूँ, तो बस वही बात होनी चाहिए हमारे बीच में। मैं अपना नाम आपको याद करवाने से अच्छा है कोई एक फैक्ट याद करवा दूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जाए, मेरा नाम एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा।
ये मेरा मानना है। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि और लोग क्या करते हैं, मैं उनको जज भी नहीं कर रहा, वो सही करते हैं गलत करते हैं, मैं कौन होता हूँ उन्हें जज करने वाला। बस मैं ये देखता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ। लेकिन आज फिर मैं आपको ये बात क्यों बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि आप में से कुछ स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं कि क्यूज क्यों नहीं आ रही, वीकली क्यों नहीं आ रहा है। तो एक्चुअल में बात यह है कि अभी कुछ दिन पहले मेरा बच्चा नहीं रहा, तो एक तो वो मेन रीज़न है कि घर में थोड़ी सी परेशानी है, और आप जानते हो जब परेशानी आती है तो पैसे वगैरह की नीड तो पड़ती है, हम सब पैसे के लिए काम करते हैं और बुरे वक्त में इंसानों का पता चलता है। तो हमने मिलने वालों को जब उनकी ज़रूरत थी तो पैसे दिए थे, तो दिए थे कुछ समय के लिए, भाई लौटा देंगे, यहीं रहते हैं, सब कुछ है। तो कुछ एग्रीमेंट वगैरह इस तरह के हमने कराया नहीं चीज़ें, और जब अब मुसीबत पड़ी, हमें पैसे की ज़रूरत, पैसा अमाउंट भी ज़्यादा था, तो अब वो मुकर गए। तो पिताजी और को उसकी भी बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है, और ये थोड़ा सा मतलब पूरा अभी समय ही ख़राब चल रहा है। मेरी तरफ से मैं सबको यही समझाता हूँ कि ठीक है, हमने किसी का बुरा नहीं किया तो भगवान हमारा भी बुरा नहीं करेगा, और हो सकता है अभी हमारे साथ बुरा हो रहा है तो इसके पीछे कुछ कारण हो, लेकिन ऊपर वाला देख रहा है, वो पूरी ईमानदारी के साथ बराबर हिसाब करेगा सबके साथ। अब वही बात है, दो मिनट के लिए समझते हैं लेकिन फिर वापस तो थोड़ा सा लगेगा ही सही, समय देना पड़ेगा उनको भी। तो मेन यही कारण है कि मैं थोड़ा सा इन चीज़ों में डिले हो गया, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि बस अपने कर्म करते जाओ, बाकी सभी ईश्वर पे छोड़ दो, हम कर भी क्या सकते हैं। तो वापस से स्टेबल होने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हाँ अब पूरा समय उन सब चीज़ों को भूल करके बस आगे बढ़ो। वो कहते हैं ना कि बहता हुआ पानी अच्छा लगता है, अगर थम गया तो उसमें भी बदबू आने लगती है। तो उम्मीद है आप लोग समझेंगे, और प्लीज़ सेशन को सपोर्ट ज़रूर किया कीजिए, आप लोगों की सपोर्ट की आवश्यकता है, आप ही लोग कर सकते हैं। शेयर ज़रूर किया कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने स्टडी ग्रुप में, और लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। अभी बढ़ते हैं आगे। अच्छा फिर बताओ, अभी हाल ही में किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने गन्ने के कचरे से चीनी का विकल्प खोजने का एक नया तरीका खोजा? तो आंसर होगा आईआईटी गुवाहाटी। तो अभी आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं की एक टीम ने गन्ने के कचरे से चीनी के विकल्प का उत्पादन करने के लिए एक नया तरीका खोजा है। गन्ने की पेराई के बाद निकलने वाले बगास से चीनी का विकल्प जाइलिटोल तैयार किया जा सकता है। तो आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं ने अल्ट्रासाउंड की मदद से फर्मेंटेशन का एक नया तरीका विकसित किया है। उनका दावा है कि इस तरीके से तैयार किया गया जाइलिटोल चीनी का सुरक्षित विकल्प है। इसका नाम याद रखना, जाइलिटोल चीनी। जाइलिटोल ये एक तरह का शुगर अल्कोहल है जिसे प्राकृतिक उत्पादों से प्राप्त किया जाता है। इसका जो प्रभाव है ये डायबिटीज रोधी और मोटापा रोधी होता है। ये दांतों में कैविटी बनने से भी रोकता है, मतलब काफी अच्छा है। अब आपने न्यूज पढ़ लिया है, अब आपके लिए कुछ प्रश्न आ रहे हैं, तैयार हो जाओ। बताओ, विश्व में चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? आंसर होगा क्यूबा को। भारत में पूछेंगे तो किस राज्य को चीनी का कटोरा कहते हैं? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। अब उत्तर प्रदेश से आपको याद आएगा अगर daily current affairs बिल्कुल ध्यान से पढ़ते होंगे तो। अभी उत्तर प्रदेश ने गन्ना किसानों के लिए एक योजना शुरू की थी, बता सकते हो उस योजना का नाम क्या है? अगर चीजों को आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ते होंगे तो उससे संबंधित आप कोई भी न्यूज पढ़ रहे हो, वो न्यूज फटाक से आपके माइंड में क्लिक कर जाएगी। और ये तभी होगा जब आप चीजों को बिल्कुल ध्यान से पढ़ रहे होंगे। और दूसरी बात, टाइम टू टाइम उसका रिवीजन भी कर रहे होंगे। अगर आपके माइंड में वो चीज़ क्लिक नहीं कर रही है तो या तो आप चीज़ों को बिल्कुल ध्यान से नहीं पढ़ रहे हो या फिर आप टाइम टू टाइम उन चीज़ों का रिविजन नहीं कर रहे हो। तो योजना का नाम है पंचामृत योजना। अच्छा, आईआईटी हैदराबाद से आपको याद आएगा, हमारे जो मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने आईआईटी हैदराबाद में टेक इनोवेशन सेंटर तिहान का उद्घाटन किया था। मतलब यहाँ पे ड्रोन से संबंधित विकास कार्य होंगे। बाकी आईआईटी मद्रास से याद आएगा, इन्होंने एक रोबोट है होमोसेप, उसको डेवलप किया था। क्या काम करेगा ये? सेप्टिक टैंक को साफ करने का काम करेगा। अभी आईआईटी मद्रास, इसने भारत का पहला स्वदेशी पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटने का अनावरण भी किया था। और आईआईटी दिल्ली की बात करोगे तो दुनिया का सबसे छोटा वियरेबल एयर प्यूरिफायर इन्होंने लॉन्च किया था, जिसका नाम था नासो 95। चलो मुझे बताओ, अभी किस आईआईटी ने पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर, इसका नाम रखा था न्यू बोल्ट, उसको डेवलप किया? तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास ने। और दुनिया का पहला plant based smart air purifier बनाया था किसने? आईआईटी रोपड़ ने, उसका नाम रखा था यू ब्रीथ लाइफ. बाकी अभी किसान मोबाइल Application को किसने लॉन्च किया था? आईआईटी रुड़की ने। और आप याद रखना, भारत के बाहर जो पहला आईआईटी है ये कहां पे बनेगा? यूनाइटेड अरब अमीरात में। और अगर आपसे पूछे कि भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय ये ये बनाए, ये बनेगा लॉस एंजल्स में। ध्यान रखना, ये सब पढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, देश का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क ये कहां पे बनाया जाएगा? तो आंसर होगा लखनऊ में। तो अभी उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनके अनुसार सिंगापुर की तर्ज पर देश का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। वैसे तो आपको बता दें देश में टोटल तेरह ओपन डे सफारी हैं, लेकिन एक भी नाइट सफारी नहीं है। तो अब ये बनेगा लखनऊ में। ये नाइट सफारी कुकरेल वन क्षेत्र में विकसित किया जाएगा। चलो आप मुझे बताओ, नदियों में नाइट नेविगेशन मोबाइल Application को लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना था? तो आंसर होगा असम। अच्छा, आप जानते हो ना लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे। और सिडबी का हेडक्वार्टर आपको लखनऊ में मिलेगा। हमारे जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, उनका कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि उनका निर्वाचन क्षेत्र भी है लखनऊ। और दो पॉइंट और याद रखना यहां से कि भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहां पे खोली गई? तो आंसर होगा लखनऊ में। और ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र कहां पे स्थापित किया गया? ये भी लखनऊ में। अच्छा, यहां पे आया जैव विविधता पार्क। तो सबसे पहले तो आप ये बताओ, अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस बायोडायवर्सिटी डे कब मनाते हैं? 22 मई को। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि अपना जैव विविधता पाने वाला पहला मेट्रो स्टेशन ये कौन सा है, तो आंसर होगा कोलकाता, कोलकाता मेट्रो स्टेशन। और जैव विविधता के जनक के नाम से मशहूर कौन थे जिनका कुछ समय पहले ही निधन हुआ है? तो आंसर होगा ई ओ विल्सन।
आप जानते हो देश का पहला एआई और रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी पार्क, जिसे कहते हैं आर्ट पार्क, ये कहां पे लॉन्च किया गया? बंगलुरु में। और देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहां पे स्थापित किया गया? उत्तराखंड में। अच्छा, दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो, जिसको कहते हैं रेडियो अक्ष, ये कहां पे लॉन्च हुआ था? नागपुर में। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, हाल ही में किसने ऑनलाइन शैक्षणिक मोबाइल गेम आजादी क्वेस्ट को लॉन्च किया? तो आंसर होगा अनुराग ठाकुर। अनुराग ठाकुर आप जानते हो, वैसे तो हमारे खेल मंत्री भी हैं ये, और केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री भी हैं अनुराग सिंह ठाकुर। और अभी इन्होंने आज़ादी क्वेस्ट नाम से एक मोबाइल गेम को लॉन्च किया है। इस गेम को आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष के मौके पर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की कहानी को लोगों के सामने लाने के लिए पेश किया गया। इस online learning mobile game series को जिंगा इंडिया के सहयोग से विकसित किया गया है। उद्देश्य मैंने आपको बताया ना, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख पड़ावों को उजागर करना और डिजिटल शिक्षा के अनुभव को प्रोत्साहित करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। अच्छा चलो आप बताओ कि जो केंद्र सरकार है अभी इसने विभिन्न मंत्रालयों के सभी पुरस्कारों को एक मंच, एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया था? तो याद रखना राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल। और अभी संगम पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो याद रखना सीबीएसई ने। और यहीं से याद आएगा संभव पोर्टल, उसको उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया। और दूरसंचार विभाग ने अभी गति शक्ति संचार पोर्टल लॉन्च किया था। और निदान पोर्टल तो अभी पढ़ा था हमने, यह भी लॉन्च किया था, जिसके जरिए कोई भी एजेंसी देश के किसी भी हिस्से से मादक पदार्थों की तस्करी से जुड़े किसी भी अपराधी का इतिहास, अपराधी की निजी जानकारी, उंगलियों के निशान और अदालती मुकदमों का विवरण हासिल कर सकती है। कौन सा पोर्टल है? निदान पोर्टल। तो ये पॉइंट्स याद रखना, आप बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताओ, हाल ही में किसे 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा एंजेला मर्केल को। तो पूर्व जर्मन चांसलर हैं एंजेला मर्केल। इनको शरणार्थियों का स्वागत करने के उनके प्रयासों के लिए 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो सम्मान का नाम आइवरी कोस्ट के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया है। आधिकारिक तौर पर इसे फेलिक्स होफोएट बोगेन यूनेस्को शांति पुरस्कार कहा जाता है। ये 1989 से हर साल उन व्यक्तियों, उन संगठनों या संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने शांति को बढ़ावा देने के लिए विशेष प्रयास किए हैं। अच्छा आप बताओ, वर्तमान में जर्मनी के चांसलर कौन हैं? बाकी अगर बात करें, अभी हमने पढ़ा था, देखो बांग्लादेश की है फहमीदा अजीम, अभी पुलित्जर पुरस्कार 2022 के लिए इनको चुना गया। और यूएस कनाडाई लेखिका हैं रूथ ओजेकी, उन्होंने अभी उनके उपन्यास the book of form and emptiness के लिए महिला फिक्शन अवार्ड जीता। वंगारी मथाई की बात करेंगे तो कैमरून एक्टिविस्ट हैं वंगारी मथाई, जिन्होंने फॉरेस्ट चैंपियन अवार्ड 2022 को जीता है। तो याद रखना 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? एंजेला मर्केल को। अच्छा, नोबेल पीस प्राइज, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 का, ये किसको मिला था? याद है क्या आपको? दो जनों को मिला था, दामित्रे मुरातोव और मारिया रेसा को। और मैंने अभी आपसे पूछा था वर्तमान में जर्मनी के चांसलर कौन है, तो आंसर होगा ओलाफ स्कॉल्ज। और याद है ना 2022 में जी सेवन की अध्यक्षता जर्मनी के पास ही है। अच्छा, यूनेस्को की भी बात हुई है। देखो यूनेस्को की स्थापना होती है 1945 में। इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Educational and Scientific and Cultural Organisation. Headquarter मिलेगा पेरिस फ्रांस में। और डायरेक्टर जनरल कौन है? ऑद्रे उजाले। तो याद रखना ये सब बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, हाल ही में ड्रीम सेट गो के पहले ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सौरव गांगुली को। तो स्पोर्ट एक्सपीरियंस और ट्रेवल प्लेटफॉर्म है ड्रीम सेट गो। इसने अभी बीसीसीआई के जो अध्यक्ष है सौरव गांगुली, उनको अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो आपको बता दूं, लोगों को दुनिया भर के खेल आयोजनों तक पहुंचान प्रदान करने के लिए ड्रीम स्पोर्ट्स के स्वामित्व वाली कंपनी को 2019 में लॉन्च किया गया था। इसका नाम है ड्रीम सेट गो। इसके पहले ब्रांड एम्बेसडर बन गए, ये आप याद रखना, कौन? सौरव गांगुली। अभी आपको याद होगा इनको ब्रिटिश संसद ने भी सम्मानित किया था। बीसीसीआई के अध्यक्ष ये हैं ही सही। अभी ऋषभ पंत ये किसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे? उत्तराखंड के। उससे पहले डिश टीवी के भी ये ब्रांड एम्बेसडर बने। रवि शास्त्री अभी फैन कोड के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। और रॉबिन उथप्पा, इनको अभी कर्नाटक ने ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। बाकी अभी महेंद्र सिंह धोनी की बात करोगे तो गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर बने थे वो। और दीपिका पादुकोण लग्जरी ब्रांड है लुइस वुइटन, उसकी पहली भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। विद्या बालन अभी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। और अवनी लखेरा जो कि राजस्थान से शूटर हैं, अभी वो राजस्थान के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते आगे। चलो बताओ, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा भाभा कैंसर अस्पताल का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा पंजाब में। तो अभी प्रधानमंत्री जी ने पंजाब के मोहाली के मुल्लांपुर में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और रिसर्च सेंटर का उद्घाटन किया। उनके साथ पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान, वो भी थे। इसके बाद कार्यक्रम में प्रधानमंत्री जी ने कहा कि ये अस्पताल देश की बेहतर हो रही स्वास्थ्य सुविधाओं का प्रतिबिंब है और इस सेंटर से पंजाब और हरियाणा के साथ साथ हिमाचल प्रदेश के लोगों को भी फायदा मिलेगा। आप जनाब, अच्छा अब जैसे ही हम लोगों ने क्या बोला पंजाब के मोहाली में, तो मोहाली से आपको फटाफट से लिंक करना है कि कहीं आपने मोहाली पढ़ा था क्या, और पढ़ा होगा तो आपका दिमाग अपने आप कह देगा हाँ पढ़ा था भैया। कहाँ पढ़ा था? जब हमने पढ़ा था मोहाली का हॉकी स्टेडियम का नाम बदला गया, किसके नाम पे रखा गया? बलबीर सिंह सीनियर के नाम। ये प्रश्न आपको अपने आप से करने हैं। जैसे मोहाली आपने सुना, आपका माइंड अपने आप प्रश्न करने लगेगा आपसे, अच्छा अच्छा मोहाली, मोहाली हमने वहां पढ़ा था, मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम बदला गया था। अच्छा फिर अपने दिमाग से प्रश्न करो कैसे करना है, अच्छा फिर नाम बदल तो गया था, नाम बदल के क्या रखा गया? तो फिर आपका दिमाग उत्तर देगा कि बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा गया था बच्चे।
और अगर आपका दिमाग उत्तर नहीं दे रहा तो आपकी कमी है, आप उसको रिविजन नहीं करा रहे हो। जैसे होता है ना, पेड़ पौधों को ग्रो कराने के लिए, उसे ताज़ा रखने के लिए बार बार पानी देना पड़ता है, तो उसी तरह से दिमाग आपका चीज़ें याद रखे ये तो आप चाहते हो, लेकिन आप उसे टाइम टू टाइम चीज़ों का रिविजन नहीं कराते हो और फिर उम्मीद करते हो सारी चीज़ें आपको याद रहे। या फिर आप पूछते हो कि आपको सारी चीज़ें कैसे याद रहती है, किसी से भी पूछते हो, जिसमें से कुछ आपको सही बात बताते हैं, बहुत से आपको बरगलाते हैं कि वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उसको ज़्यादा याद रहता है, तुम कम हो। ऐसा कुछ भी नहीं है बालक, टाइम टू टाइम चीज़ों को रिवाइज करते रहो। चलो प्रश्न में आते हैं अभी हम। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अभी प्रधानमंत्री जी ने हरियाणा के फरीदाबाद में अमृता हॉस्पिटल का भी उद्घाटन किया। अब ये प्रश्न मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इसकी कुछ खास बात है। ये एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल है जिसका उन्होंने अभी उद्घाटन किया। नाम है अमृता हॉस्पिटल, कहाँ पे? फरीदाबाद में। अच्छा, मैं आपसे पूछूं, पूर्वोत्तर के पहले गाय अस्पताल का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? तो आंसर करना असम में। अब ये एक कैंसर अस्पताल है, तो कैंसर से एक डे पूछना बनता है ना। वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाते हैं बता दो, बता दो, बता दो। तो आंसर होगा 4 फरवरी को। और वर्ल्ड लंग कैंसर डे ये 1 अगस्त को मनाते हैं। आपको याद होगा महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री ने कैंसर के बचाव के लिए होप एक्सप्रेस की भी घोषणा की थी। और एक और प्रश्न का उत्तर दो कि देश की पहली ऑन्कोलॉजी प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? केरल में। ऑन्कोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ कैंसर, उसे ही ऑन्कोलॉजी कहते हैं। याद रखना ये सब बढ़ते आगे। चलो बताओ, अगस्त 2022 में भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने और उसकी रक्षा करने के लिए किस कंपनी ने यूनेस्को के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा रॉयल एनफील्ड। तो अभी रॉयल एनफील्ड ने भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने और उसकी रक्षा करने के लिए यूनेस्को के साथ समझौता किया। इस साझेदारी के तहत 22 से लेकर 25 अगस्त 2022 तक दिल्ली में 4 दिवसीय रचनात्मक प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा। तो जर्निंग अक्रॉस द हिमालय शीर्षक वाले इस प्रदर्शनी में हिमालय और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के कलाकारों की कृतियों को दिखाया गया है। अच्छा, रॉयल एनफील्ड से एक अपॉइंटमेंट आपको याद होगा, इसके नए सीईओ बने थे, बी गोविंद राजन नाम है। ये आयशर मोटर का ही एक ब्रांड है। रॉयल एनफील्ड का हेडक्वार्टर चेन्नई में मिलेगा। अच्छा, अभी यहीं से आपको एक पॉइंट और याद आएगा, अभी 2-3 दिन पहले ही पढ़ा था हमने कि भारत ने यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में अंकित करने के लिए किस नृत्य शैली को नामांकित किया था? तो आंसर होगा गरबा, जो कि गुजरात का है। और वैसे भारत के फोर्टीन्थ नंबर की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत ये बनी थी कौन सी? फोर्टीन्थ नंबर की ये दुर्गा पूजा बनी थी, इंटेंजिबल हेरिटेज साइट बोलेंगे इंग्लिश में। तो दुर्गा पूजा ये कहाँ की? पश्चिम बंगाल की। तो ये याद रखना आप, बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 ये किस देश में आयोजित की गई थी? तो आंसर होगा बुल्गारिया। तो अंडर 20 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप ये भी 15 से लेकर 21 अगस्त 2022 तक सोफिया बुल्गारिया में हुई थी। इसमें भारत ने टोटल 16 मेडल जीते, जिसमें से एक गोल्ड है, चार सिल्वर है और 11 ब्रॉन्ज है। अब ये एक गोल्ड वाला नाम इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये जीता है अमित पंघाल ने। और इस तरह से अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला बन गई है, अमित पंघाल नाम है। और इसमें टॉप पे रहा है जापान। ये इस चैंपियनशिप का 45वां संस्करण है। इसी तरह की एक न्यूज मैं आपको याद दिलाऊं जिसमें हमने एक गोल्ड जीता था, तो वो है एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 जो कि मंगोलिया के उलन बटोर में हुई थी। उसमें भारत ने वैसे तो टोटल 17 मेडल जीते थे, जिसमें से एक ही गोल्ड था। वो गोल्ड किसने जीता था? रवि कुमार दहिया ने। और उसमें भी टॉप पर रहा था जापान, भारत पांचवें स्थान पे था। और आपको याद होगा किर्गिस्तान के बिश्केक में जो अंडर 17 एशियाई चैंपियनशिप हुई थी, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप, उसमें भारतीय महिला कुश्ती टीम ये विजेता रही थी। और अगर आपसे पूछे ना कि भारतीय रेलवे देश की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी कहाँ पे स्थापित करेगा, किशनगंज दिल्ली आंसर कर देना। अभी Commonwealth Games 2022, राष्ट्रमंडल खेल 2022 हुए थे, उसमें रेसलिंग में सबसे ज्यादा, कुश्ती में सबसे ज्यादा मेडल हमने 12 जीते थे और उसमें से 12 में से 6 तो गोल्ड ही थे हमारे पास। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं, Commonwealth Games 2022 से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बन सकते हैं उसका एक डेडिकेटेड वीडियो बना करके मैंने अपलोड किया है, वो आप देखना, सारे क्वेश्चन आपके वहीं से बनेंगे अगर बनते हैं तो। और उसका आपकी प्रैक्टिस के लिए Quiz भी बना करके आपकी crack EXAM Application पे अपलोड कर दिया। अब हम लोग बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे क्या पूछा था, यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में अंकित करने के लिए किस नृत्य शैली को नामांकित किया, तो आंसर होगा गरबा। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। इन सभी क्वेश्चंस का Quiz बना करके अपलोड कर दिया आपकी crack EXAM Application पे, वहीं पे इनकी Quiz भी, वहीं पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा crack EXAM Application का। ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।